आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे स्टोरी ऑफ English की। एक important question जिसकी संभावना इस बार ज़्यादा है आपके एग्जाम में, और वो भी फाइव मार्क्स की। तो क्वेश्चन आपका है कि write a note on the future of English in India. इसका तो मैं आपको आंसर बताऊंगा, साथ ही साथ हिंदी भी करके बताऊंगा, चूँकि आपको समझने में कोई परेशानी नहीं हो। और इस क्वेश्चन को आप बिल्कुल याद कर जाइएगा और साथ ही साथ अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन आपका है कि write a note on the future of English in India. Bharat में अंग्रेजी के भविष्य के बारे में एक टिप्पणी लिखना है। Write a note on the future of English, very very important question इस बार के एग्जाम के लिए आपका। तो चलिए अब इसको बढ़िया से समझते हैं इसके आंसर को, और साथ ही साथ हिंदी भी समझेंगे चूँकि आपको कोई परेशानी नहीं हो। तो the future of English is very bright. देखिए क्या कह रहा है कि अंग्रेजी का भविष्य भारत में बहुत उज्जवल है। The future of English is very bright in India because of its vast scope of utilization. अंग्रेजी का भविष्य भारत में बहुत उज्जवल है क्योंकि इसके उपयोग की व्यापक गुंजाइश है। English is the link language of the country. अंग्रेजी देश की संपर्क भाषा है। The future of English is very bright in India because of its vast scope of utilization. English is the link language of the country. अंग्रेजी का भविष्य भारत में बहुत उज्जवल है क्योंकि इसके उपयोग की व्यापक गुंजाइश है। अंग्रेजी देश की संपर्क भाषा है, तो ये आप समझ गए। It is spreading far and wide in our country. देखिए यह हमारे देश में दूर दूर तक फैला हुआ है। India is a developing country. Bharat एक विकासशील देश है। All recent inventions and discoveries are found in the books of English. हाल ही के सभी आविष्कार और खोजें अंग्रेजी की किताबों में पाए जाते हैं। It is spreading, यह हमारे देश में दूर दूर तक फैला हुआ है। And wide in our country. India is a developing country. Bharat एक विकासशील देश है। ऑल रिसेंट इन्वेंशंस, हाल ही के सभी आविष्कार, एंड डिस्कवरीज और खोजें, are found in the books of English, अंग्रेजी की किताबों में पाए जाते हैं।
तो यह हमारे देश में दूर दूर तक फैला हुआ है। भारत एक विकासशील देश है। हाल ही के सभी आविष्कार और खोजें अंग्रेजी की किताबों में पाए जाते हैं। यही तो आपका कह रहा है कि it is spreading far and wide in our country. India is a developing country. All recent invention and discoveries are found in the books of English. अब नेक्स्ट समझते हैं। Today we can not progress without English. Today we can not progress without English. आज हम अंग्रेजी के बिना आगे नहीं बढ़ सकते हैं। English has become an international language and it has future in India because of globalization. अंग्रेजी एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा बन गई है और वैश्वीकरण के कारण भारत में इसका भविष्य है, यानी कि बिजनेस, व्यापार। आज हम अंग्रेजी के बिना आगे नहीं बढ़ सकते हैं। अंग्रेजी एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा बन गई है और वैश्वीकरण के कारण भारत में इसका भविष्य है। Today we can not progress without English. English has become an international language and it has future in India because of globalization. आज हम अंग्रेजी के बिना आगे नहीं बढ़ सकते हैं। अंग्रेजी एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा बन गई है और वैश्वीकरण के कारण भारत में इसका भविष्य है। Market economy has created international trade and marketing. बाजार व्यवस्था ने अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और विपणन बनाया है। The knowledge of English is essential in such a situation. ऐसी स्थिति में अंग्रेजी का ज्ञान आवश्यक है। English has generated employment in India. अंग्रेजी भारत में रोजगार पैदा किया है। Market economy has created international trade and marketing. बाजार व्यवस्था ने अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और विपणन बनाया है। The knowledge of English is essential in such a situation. English has generated employment in India. ऐसी स्थिति में अंग्रेजी का ज्ञान आवश्यक है। अंग्रेजी भारत में रोजगार पैदा किया है। Thousands of call centres require employees who have good knowledge of English. हजारों कॉल सेंटरों में ऐसे कर्मचारियों की आवश्यकता है जिन्हें अंग्रेजी का अच्छा ज्ञान हो। Thousands of call centres require employees who have good knowledge of English. हजारों कॉल सेंटरों में ऐसे कर्मचारियों की आवश्यकता है जिन्हें अंग्रेजी का अच्छा ज्ञान हो। English is going to play an important role in country affairs.
देश के मामलों में अंग्रेजी अहम भूमिका निभाएगी। Thus it can be said that the future of English in India is very bright. इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि भारत में अंग्रेजी का भविष्य उज्जवल है। तो, तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Write a note on the future of English in India. तो एक बार हम फिर से पढ़ दे रहे हैं, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। The future of English is very bright in India because of its vast scope of utilization. English is the link language of the country. अंग्रेजी का भविष्य भारत में बहुत उज्जवल है क्योंकि इसके उपयोग की व्यापक गुंजाइश है। अंग्रेजी देश की संपर्क भाषा है। It is spreading far and wide in our country. India is a developing country. All recent inventions and discoveries are found in the books of English. यह हमारे देश में दूर दूर तक फैला हुआ है। भारत एक विकासशील देश है। हाल ही के सभी आविष्कार और खोजें अंग्रेजी की किताबों में पाए जाते हैं। Today we can not progress without English. English has become an international language and it has future in India because of globalization. आज हम अंग्रेजी के बिना आगे नहीं बढ़ सकते हैं। अंग्रेजी एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा बन गई है और वैश्वीकरण के कारण भारत में इसका भविष्य है। Market economy has created international trade and marketing. The knowledge of English is essential in such a situation. English has generated employment in India. बाजार व्यवस्था ने अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और विपणन बनाया है। ऐसी स्थिति में अंग्रेजी का ज्ञान आवश्यक है। अंग्रेजी ने भारत में रोजगार पैदा किया है। Thousands of call centres require employ employees who have good knowledge of English. English is going to play an important role in country affairs. Thus, it can be said that the future of English in India is very bright. हजारों कॉल सेंटरों में ऐसे कर्मचारियों की आवश्यकता है जिन्हें अंग्रेजी का अच्छा ज्ञान हो। देश के मामलों में अंग्रेजी अहम भूमिका निभाएगी। इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि भारत में अंग्रेजी का भविष्य उज्जवल है। तो आप इस क्वेश्चन को ज़रूर अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि बात आपको पाँच मार्क्स की है। Future of English very very important question आपके लिए। ओके, धन्यवाद।